हेलो बच्चों बच्चों आज हम लोग करेंगे एक्सरसाइज 9.5 डिफरेंशियल इक्वेशन की। और कई बच्चों की एक्सरसाइज थोड़ी सी डिफिकल्ट लगती है, लेकिन है बिल्कुल नहीं। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ये जो वीडियो है ये सीरियल वाइज देखिए, सीक्वेंस में देखिए, जिससे आपके कॉन्सेप्ट सुपर स्ट्रांग बन जाएं। अदरवाइज बीच बीच से आप देखेंगे तो कुछ बातें समझ में आएगी और कुछ बातें हो सकता है आगे पीछे हो जाएं। तो बेटर ये है कि आप पावरफुल कॉन्सेप्ट बनाइए, कैसा भी सवाल आए हो जरूर जाएगा आपसे, पक्का है। चलिए बात शुरू करते हैं। और इसका जो पहला क्वेश्चन है वो रहा आपके सामने ये, show that the given differential equation is homogeneous. हमें ये शो करना है कि ये होमोजीनियस इक्वेशन है और साथ में उसको सॉल्व भी करना है। ठीक है साहब, करते हैं। ऐसे सवाल कुछ थोड़ी लंबाई, क्योंकि इंटीग्रेशन पूरा लगा होता है इसके आगे, तो इंटीग्रेशन भी आपको अच्छे से आना चाहिए। चलिए बात शुरू करते हैं। यहां पर बात करते हैं तो इसको लिख लेंगे dy by D x, और यहां रहा x square plus y square upon x square x into y. जब भी इक्वेशन रहे आपको होमोजीनियस शो करने के दो तरीके होते हैं, उनमें से जो y by x या x by वाला तरीका है जो मैंने पीछे कॉन्सेप्ट वीडियो में बताया है वो ज़्यादा स्पीडी होता है, तो वो यूज करेंगे। dy by D x है तो इसको function of y by x बनाते हैं, ऊपर और नीचे x square से डिवाइड कर दीजिए, तो one plus y by x का whole square one plus y by x. देखिए ये इसको इस तरह से रिप्रेजेंट किया जा सकता है। और इसका क्लियर कट कैसे क्या है, h not h की power zero h y by x. आपको मालूम है कि अगर किसी फंक्शन को, ये जो फंक्शन है किसी फंक्शन को ऐसे रिप्रेजेंट कर सकें तो फंक्शन होमोजीनियस फंक्शन होता है और उसकी डिग्री जीरो होती है। अब अगर ये फंक्शन होमोजीनियस है, डिग्री जीरो है, तो ये पूरा जो डिफरेंशियल इक्वेशन है इस फॉर्म की जो होती है, जो कॉन्सेप्ट वीडियो में काफी गहराई से आपको बताया है, अगर उसमें ये जो फंक्शन है वो होमोजीनियस फंक्शन है जिसकी डिग्री आपकी जीरो है, तो ऐसे इक्वेशन डिफरेंशियल इक्वेशन को आप होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन कहते हैं। तो यहां पर यह फंक्शन साबित हो गया है कि होमोजीनियस फंक्शन है, डिग्री जीरो है, तो ये जो डिफरेंशियल इक्वेशन है वो होमोजीनियस है। तो प्रूव्ड, पहली बात शो कर दिया। ठीक, अब दूसरी बात है इसको सॉल्व करने की, तो इसी का सहारा लेके आगे सॉल्व करेंगे। थोड़ा सा मैं इसको ऊपर ले जाता हूं, यहां सब्स्टिट्यूशन करेंगे हम लोग, जैसा आपको मालूम है y, y is equal to v x, मतलब क्या रहा, y upon x की वैल्यू हम v रखने वाले हैं, dy by dx is equal to v plus x dv upon dx। ये dy by dx का सब्स्टिट्यूशन लग जाएगा, रख दीजिए यहां पर, तो वैल्यू आ गई v plus x dv upon dx is equal to, ये जो फंक्शन है 1 लिखिए, y by x की जगह मैं यहां पर v लिख दूंगा, 1 प्लस v। ये देखिए यहां से हमारा पूरा y गायब हो चुका है। अब ये वेरिएबल सेपरेबल के फॉर्म में आ जाता है, बहुत आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं आप। अब जो इंटीग्रेशन करना होगा उसका एक जिक्र अलग है। तो one upon v square one plus v minus v, ये v इधर ले आओगे तो माइनस we हो जाएगा। आगे सॉल्व करते हैं तो one plus v square LCM लीजिए तो आ जाएगा minus v minus v square, ठीक है साहब। अब देखिए ये we square और ये we square cancel हो गई, तो वैल्यू क्या रहा, x dv upon dx is equal to one minus v upon one plus v। आगे चलते हैं, यहां पर वेरिएबल सेपरेबल के हिसाब से इसको एडजस्ट कर लीजिए, one plus v upon one minus v dv और ये देखिए one upon x d x. अब दोनों साइड इंटीग्रेट करने की बारी आएगी, इंटीग्रेट कर देते हैं, अब प्लस सी बाद में लगा देंगे अभी। तो बेटा इसको इंटीग्रेट करते हैं, इसको सिंपली आप लिख सकते हो, देखिए यहां लिख दीजिए वन को two minus one plus v, इससे फायदा क्या होगा अभी आपको दिखाई पड़ेगा, और डी वी जिससे हम ऊपर नीचे इंटीग्रेट कर पाए, इंटीग्रेशन चालू हो चुका है, इसको लिख लीजिए two upon one minus v minus one minus v upon one minus v. देखिए इसको ऐसे भी आराम से आप इंटीग्रेट कर सकते हैं। इसको हमने ब्रेक करके वन टू से ब्रेक करके अलग लिख लिया और v minus one से यानी माइनस कॉमन लिया है तो वन माइनस we upon ऐसे लिख लिया, बिल्कुल ठीक। अब देखिए आगे क्या कर सकते हैं इंटीग्रेशन करने के लिए, इस वाले को अलग ले लो, ये वैल्यू हो गई two one upon one minus v d v, ये वैल्यू आ जाएगी वन डी वी, यहां आ गया आपका लॉग एक्स और ये c आएगा, इसको c को लॉग c लेना है, यहां भी लॉग मिलेगा तो लॉग c ही उठा के ले लेते हैं, जो वैल्यू होगी समझ लेंगे। ये वैल्यू हो गई देखिए कितनी टू, ये वैल्यू हो गई लॉग वन माइनस we और माइनस वन था v के साथ इसलिए एक माइनस साइन आ जाएगा, माइनस वन से डिवाइड करेंगे, और ये रहा minus v is equal to log x plus log c. आगे देखते हैं कहां तक पहुंचते हैं हम लोग। अब v की वैल्यू y की वैल्यू थी y upon x बराबर v, तो v में y by x substitute कर दो, minus two log one minus y by x minus y by x और ये रहा log x plus log c।
ये मॉडुलस लगाओ ना लगाओ, आप लगा के ही चलें, मतलब पॉजिटिव वैल्यू लेनी है तो इससे कोई टेंशन ना लीजिएगा, मैं हटा नहीं रहा हूं अभी। ठीक, यहां तक वैल्यू पहुंची आपकी। अब देखिए दोनों माइनस माइनस में है तो दोनों को माइनस कॉमन लेके ऐड कर लो बेटा, तो ये वैल्यू क्या लिखी जा सकती है। अब यहां पर देखिए ये जो टू है इसको पावर में रेस कर दो, तो माइनस लॉग यहां वैल्यू आ जाएगी x minus one upon x का, और ये रहा square minus log minus y by x, केवल y by x. और इसको अगर लॉग आप इधर लेना चाहें तो y by x के साथ में माइनस लॉग x भी लिख सकते हैं। इसको इसके साथ एडजस्ट करूंगा, ये रहा लॉग c, इन दोनों को एक साथ लिया, माइनस किया, लॉग लिया, माइनस कॉमन ले लिया तो प्लस में आ गए दोनों, तो x माइनस वाई का whole square upon x square into x और minus y by x is equal to log c। आगे चलते हैं बेटा, और यहां पर देखिए ये x इसके स्क्वायर को खत्म कर देगा, तो वैल्यू क्या बची, minus log x minus y का whole square minus y by x is equal to log c। ये वैल्यू आ रही है। अब लॉग c को भी इसके साथ ले लेना होगा, तो मैं इसको लिख देता हूं, इसको एक तरफ ले जाते हैं और इसको इसकी तरफ लेके आते हैं, तो ये minus y by x is equal to log x minus y का whole square plus log c। अभी log a plus log b, तो लॉग ये वैल्यू बन गई c into x minus y का होल स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पे वैल्यू क्या है, ये है y by x. आप जानते हैं कि कहीं पर भी अगर लिखा हो log e x is equal to y और ना लिखा हो केवल log x लिखा हो, तो इसका मतलब log x to the power e समझा जाता है, तो e की power y is equal to x, ये इसका मतलब होता है। तो यहां पर नहीं लिखा तो e लिखा हुआ है, और e लिखा है तो वैल्यू क्या हो जाएगी, e की power minus y by x is equal to c x minus y का होल स्क्वायर। ये आपका साहब आंसर आ गया। आपके NCERT में जो दे रखा है वो दे रखा है बेटा क्या, यहां पर एक वैल्यू x कहीं छूट गई है, ये यहां पर एक वैल्यू देखिए x आई थी, इसको x यहां पर मेंशन कर लें, ये x और इसी के साथ ये x और इसी के साथ ये x और इसी के साथ साहब ये x। अब देखिए इसके बाद क्या रहा, यहां पर आप सिंपली ये वैल्यू हो गई c x minus y का whole square is equal to x e की power minus y upon x. ये आंसर है, NCERT में दे रखा है, जिस तरीके से उस तरह आप लिखना चाहें तो इसको लिख सकते हैं one upon c x e की power minus y by x, और वन अपॉन सी को एक नया कांस्टेंट कह दीजिए तो ये वैल्यू बन जाएगी x माइनस वाई का whole square is equal to c one x e की power minus y by x, और ये आपका पहले क्वेश्चन का सोल्यूशन आ गया। ये बिल्कुल इससे नहीं डरना है कि जो कांस्टेंट है वन अपॉन सी है, सी है, कांस्टेंट का मतलब यही होता है। तो ये x माइनस वाई का whole square is equal to c one x e की power minus y by x is your answer. इस तरीके से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। चलते हैं दूसरे क्वेश्चन पर, आइए। तो बच्चों आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर, और देखिए टू क्या बोलता है। इसने बोला show that the given differential equation is homogeneous and solve each of them. तो होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन दिखानी है, तो dy by D x, ये वाई डैश का मतलब dy by d x, x plus y upon x, ऊपर नीचे x से डिवाइड कर दीजिए, one plus y upon x upon one, ये वैल्यू आ जाएगी। सिंपल सी बात। अब ये क्या हो गया साहब, इसको लिखिए तो x की power zero function of h upon x लिखा जा सकता है। इसका मतलब ये होमोजीनियस फंक्शन है डिग्री जीरो का, ये होमोजीनियस फंक्शन है जिसकी डिग्री आपकी कितनी है, जीरो है। तो इस वजह से ये होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन हो जाएगी, जो बातें बार बार मैं बताता रहा हूं। तो ये पहली चीज आपने प्रूव कर दी कि ये होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन है। आगे सॉल्व करने का प्रोसेस हम लोग क्या करेंगे, y by सब्स्टिट्यूट कर दीजिए, let y by x is equal to v, y is equal to v x, और डिफरेंशिएट करोगे dv dy upon d x, तो यहां से लिखते हो v plus x dv upon d x। इस वैल्यू को यहां सब्स्टिट्यूट कर दिया जाएगा, तो dy by dx की जगह वैल्यू रखी v plus x dv upon d x, और यहां लिखा one plus y upon x को आपने पुट कर दिया v। आगे चलते हैं तो x dv upon d x one plus v, ये v इधर जाएगा तो माइनस v, ये दोनों कैंसिल आउट हो गए। आगे चलते हैं बेटा, तो x dv upon d x is equal to one, मतलब dv is equal to one upon x d x, ये वैल्यू मिली। अब बोथ साइड आप इंटीग्रेट कर दो बेटा, ये इंटीग्रेट करोगे v आ जाएगा, इधर आ जाएगा log x और एक कांस्टेंट आएगा। अब देखते हैं वो कांस्टेंट c लेना है या क्या लेना है। खैर आगे चलते हैं, v को हम लोगों ने माना था y by x, तो this is y by x is equal to log modulus of x plus c, यानी y की वैल्यू क्या हो गई, x log modulus of x plus c x। और ये आपका देखिए this is your answer, y is equal to y is equal to x log x plus c x, ये आंसर हो जाएगा। और इस तरह से क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व हो जाता है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के ऊपर, आइए। ये रहा क्वेश्चन नंबर थ्री, इसमें देखते हैं क्या चीजें करनी है। इसमें भी डिफरेंशियल इक्वेशन शो करनी है सब में जो सवाल है। तो इसको मैं लिखता हूं dy by d x और ये वैल्यू हो जाएगी x plus y upon x minus y. आप देख पा रहे हैं, इसको उधर ले जाएंगे आप राइट हैंड साइड और dx नीचे ले आएंगे x plus y upon x minus y. अब इसको आप x से ऊपर नीचे डिवाइड कर दीजिए तो 1 plus y by x, 1 minus y by x लिख सकते हैं और इसको बड़े आराम से x की power zero function of y upon x। तो जैसा हम लोग हर बार शो कर रहे हैं, ये होमोजीनियस फंक्शन है जिसकी डिग्री आपकी जीरो है और कोई डिफरेंशियल इक्वेशन अगर एक फंक्शन लिखा हो जो फंक्शन होमोजीनियस फंक्शन हो डिग्री जीरो का, तो ये पूरी इक्वेशन होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन होती है। तो ये बात आपने यहां से प्रूफ कर दी, शो कर दिया, ठीक। अब इसको सॉल्व करने का जिक्र होता है तो y by x को आप मानेंगे v, मतलब वही वाली बात y is equal to v x। अब dy by D x की जो वैल्यू होगी वो होगी v plus x dv upon dx। ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे तो यहां dy by dx की जगह आप लिखेंगे v plus x dv upon dx, यहां लिखोगे 1 plus v upon 1 minus v। y by x की वैल्यू हम लोगों ने यहां से v put की है। आगे चलते हैं बेटा, अब यहां पर देखिए x dv upon dx 1 plus v upon 1 minus v minus v, LCM लेके सॉल्व कर लीजिए। यहां पे लिख देता हूं 1 minus v, 1 plus v तो ऐसा ही था, minus v plus v square आपको दिखाई पड़ रहा होगा, ये v और ये v cut cancel हो गए, 1 minus v upon 1 plus v square dv और ये वैल्यू हो गई 1 अपॉन x dx। इसके बाद इसको हम लोग कर देते हैं इंटीग्रेट। ये देखिए हमने इंटीग्रेट करने की कोशिश की। अब आप जान रहे हैं कि नीचे 1 प्लस we square है तो इसका हमें डेरिवेटिव ऊपर मिल जाता तो बड़ी आसानी होती, तो मिल ही गया है। 1 से v से अलग कर लो, इसमें इसको लिख लो 1 plus 1 plus v square d v और दूसरे को लिख लो v upon 1 plus v square d v. क्यों लिख के फायदा क्या मिला हमको, ये देखिए फॉर्मूला होता है टेन, टेन इनवर्स वाला, और ये नीचे को टी मानेंगे तो ऊपर कैंसिल हो जाएगा, तो यहां पर आ गई वैल्यू टेन इनवर्स v। यहां पर इसको हमने टी मान लिया, मैं लिख देता हूं इधर 1 प्लस we square को आप टी मान लीजिए तो d t upon d v निकालोगे तो टू we आ जाएगा। तो यहां पर लिख, लिख दूं अगर मैं v upon T और dv की जगह लिख देता हूं d t upon two v, ये वैल्यू हो जाएगी लॉग एक्स और प्लस सी अभी लिख के छोड़ते हैं, लॉग सी लिखना पड़ेगा तो लॉग के टर्म में लिख लेंगे। तो यहाँ वैल्यू आ गई टेन इनवर्स we का मतलब था y by x minus इस v से ये भी कैंसिल हो गया, one by two log t is equal to log x plus c. आगे चलते हैं बेटा, अब यहां पर वैल्यू डालिए tan inverse y by x minus half t की जगह लिखोगे वन प्लस वी स्क्वायर, तो log one plus v square, ये रहा साहब लॉग एक्स और ये रहा सी। बड़े आसानी से लिखते जा रहा हूं। अब ये v की जगह y by x फिर से, तो tan inverse y by x minus half log one plus y square upon x square, v की जगह y by x, बिल्कुल सिंपल। ये रहा लॉग x प्लस सी। आगे और सॉल्व करते हैं बेटा हम लोग। अब यहां पर देखिए tan inverse y by x है और माइनस हाफ लॉग, यहां पर इसको इसके साथ ले लीजिए और देखेंगे क्या वैल्यू हमारी आ रही है यहां पर। तो ये वैल्यू हो गई tan inverse y by x minus, आप लिख लीजिए हाफ लॉग वन की जगह आ जाएगा साहब x square plus y square upon x square. देखो ना, और ये इधर लाओगे तो मैं इसको लिख लेता हूं हाफ लॉग एक्स स्क्वायर। देखिए बिल्कुल आराम से, क्योंकि ये x था ना, अगर आप लॉग x को आप लॉग एक्स स्क्वायर की पावर हाफ भी लिख सकते हैं, हाफ बाहर ले लो तो हाफ लॉग एक्स स्क्वायर भी इसको लिखा जा सकता है, इसलिए कि ये हाफ हाफ है ना तो कॉमन आ जाएगा, इसलिए किया है ऐसा। अब आगे चलो बेटा, तो यहां पर वैल्यू लिख लोगे tan inverse y upon x minus ले लो कॉमन हाफ, और यहां वैल्यू क्या रही लॉग ए प्लस बी आ जाएगा तो इंटू हो जाएगा x square plus y square upon x square और into x square is equal to c. खत्म हो गया सवाल। Tan inverse y upon x minus half log x square से x square cancel, x square plus y square is equal to c. और यही आपका आंसर आ गया बेटा कि tan inverse y by x minus half log x square plus y square equal to c, this is your answer. तो इस तरह आप ये क्वेश्चन नंबर थ्री को लगा सकते हैं। अब करते हैं अगला क्वेश्चन। तो चलिए बच्चों करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। सवाल आसान है, थोड़ा सा पेशेंस रख के करिए बस।
इसमें शो करना है कि होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन है और साथ में सॉल्व भी करना है। तो देखिए लिखा हुआ है, अब इसको dy by dx के फॉर्म में लिख लो तो two x y d y और इसको उधर ले जाओगे तो लिख दोगे y square minus x square, minus आया ना तो पलट दिया, और ये रहा डी एक्स। ठीक है, अब ये dy by D x लिख लो इसको, तो y square minus x square upon two x y. ये देखिए बिल्कुल आसानी से लिख सकते हैं आप, कोई भी इसमें परेशानी की बात नहीं है। अब देखिए यहां पर हम लोग क्या करते हैं, एक्स स्क्वायर से डिवाइड मार दो ऊपर नीचे, तो ये y by x का whole square minus one upon two y by x, इसको ऐसे रिप्रेजेंट किया जा सकता है। और ये कहानी क्या हो गई, x की power zero function of y by x। अगर ऐसे रिप्रेजेंट कर पाए तो ये होमोजीनियस फंक्शन होता है जिसकी डिग्री हर सवाल में हम लोग दिखा रहे हैं डिग्री जीरो होती है। तो ये डिफरेंशियल इक्वेशन कैसी हो गई, होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन। पहला पार्ट हम लोगों ने प्रूफ कर दिया है, आगे की सॉल्व करने की चर्चा करेंगे। तो यहां पर जैसा आप जान ही रहे हैं, इसको थोड़ा सा मैं ऊपर करता हूं, सब्स्टिट्यूट कर दीजिए वैल्यू, लेट कर लें क्या, y by x को v, तो y is equal to आ जाएगा vx, यानी dy upon d x is equal to v plus x d v upon d x. इसकी वैल्यू हम सब्स्टिट्यूट करेंगे यहां पर बेटा, तो ये रहा v plus x, हर सवाल में देखिए यही कर रहे हैं मोर और लेस। तो ये क्या रहा, this is v, v square minus one, और ये रहा अपॉन टू we. ये रही बात, v को इधर ले जाओ और ये आ गया v square minus one upon two v minus v, मतलब v square minus one minus two v square upon two v. ये वैल्यू क्या बनी, x d v upon d x is equal to, यहां आ जाएगा हिसाब क्या, माइनस वी स्क्वायर। तो माइनस ले लो, ये देख पा रहे होगे, तो ये वैल्यू हो जाएगी, माइनस कॉमन ले लें तो आ जाएगा v square plus one upon two v. देखिए ध्यान से इसको, अब इसके आगे करते हैं। अब देखिए इसको थोड़ा सा मैं ऊपर लेके जाता हूं और इसको लिख लीजिए two v upon one plus v square d v is equal to minus one upon x d x. Both side कर दीजिए इंटीग्रेट, देख पा रहे हैं आप जिसे इंटीग्रेट कर दिया गया। अब नीचे अगर आप इसको t मान लेंगे तो ऊपर v जाएगा कट। क्या, क्या बोल रहा हूं मैं, मैं ये बोल रहा हूं कि अगर यहां पर अगर आप वन प्लस वी स्क्वायर को t मान लेंगे तो dt upon d v की वैल्यू टू we होगी। तो यहां पर देखिए integration two v upon t, d v की जगह डालेंगे d t upon two v, is equal to minus log x plus c. C को लॉग लिखना नहीं लिखना वो बाद में देखेंगे अभी हम लोग। आगे आइए, यहां टू we और टू we cut गया, आ गया लॉग टी। अगर ये सब लॉग में है तो लॉग में लेना ही बेटर होगा, माइनस लॉग एक्स, और अभी देखते हैं इसको लॉग सी वन लिख लेंगे, जरूरत पड़ी तो अभी देखते हैं। अब यहां पर आ गए तो इसको प्लस लिख लो यहां पर, तो लॉग टी की जगह वैल्यू डाल दो one plus v square plus log x बराबर log C one. Colour change कर लेता हूं, और यहां पर आप जैसा जानने थे लॉग लिखा one plus y square upon x square plus यहां लिख सकते हो लॉग एक्स बराबर लॉग सी वन। अभी log a plus log b कर दीजिए आप, तो वैल्यू देखिए क्या बनती है यहां पर, ये हो जाएगी log x square plus y square upon x square, और ए था तो ये इंटू एक्स हो जाएगा, इसी के अंदर है ये पूरा लॉग के, और ये रहा लॉग सी वन। यहां पर देखिए ये x की वैल्यू ये स्क्वायर से कट गई, तो value I log x square plus y square upon x, this is equal to log c one. लिखना चाहिए लिख दीजिए, taking anti log both sides, या लॉग लॉग हटा लीजिए, कैंसिल मत करना है यहाँ से, और ये वैल्यू हो जाएगी x square plus y square upon x is equal to c one, यानी x square plus y square is equal to c one into x, और यही आपका आंसर आ गया। तो ये देखिए इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं, कोई इसमें परेशानी नहीं, बस थोड़ा सा पेशेंस और थोड़ी समझदारी रखिए, हर सवाल आपका निकल के रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। ये रहा क्वेश्चन नंबर फाइव, इसमें भी वही चीजें दिखानी होंगी। शुरुआत के सवालों में वही होमोजीनियस फंक्शन दिखाना है, साथ में सॉल्व करना है। तो साहब ये dy by D x की जो वैल्यू रही, एक्स स्क्वायर से डिवाइड कर दो तो one minus two y upon x का whole square plus y upon x. साफ तौर पे ये फंक्शन कैसा दिख रहा है, x की power zero function of y upon x, तो होमोजीनियस फंक्शन है जिसकी डिग्री आपकी जीरो है, और ये differential equation, homogeneous differential equation हो जाती है, जैसा हम लोग करते आ रहे हैं, तो आप समझ गए होंगे। ठीक है, सब्स्टिट्यूशन वही, तो y upon x की जगह आप v put कर देंगे, मतलब y is equal to v x D y upon d x की चर्चा करने जाएंगे तो v लिखेंगे plus x d v upon d x लिखेंगे और सब्सटीट्यूट करेंगे। हर सवाल में यही कर रहे हैं हम लोग। D y by d x की जगह रखोगे v plus x d v upon d x और यहां पे आ जाओ तो one minus two v square plus v, y by x को v लिख रहे हैं। अब ये वेरिएबल सेपरेबल की कहानी है, आगे लेके चलते हैं। इस v से इस v को आप उड़ा दो तो यहां वैल्यू क्या रही, one upon one minus two v square d v is equal to one upon x d x. Both side integrate करेंगे, ये देखिए इंटीग्रेट कर सी बाद में लगा देंगे। यहाँ पे टू we square पड़ रहा है, टू को ले लो साहब कॉमन, जिससे we square अकेला रह जाए, आसानी से लगा पाओगे। तो वन अपॉन टू हम ले लेते हैं बाहर, वन अपॉन टू अगर आप बाहर लोगे तो यहां पे वैल्यू क्या बचेगी, यहां बचेगी टू, टू लिख रहा हूं, डिनोमिनेटर से टू कॉमन लिया है तो वन बाई टू वैल्यू बचेगी, तो यहां वैल्यू बचेगी वन बाई टू और, और यहां आ जाएगा we square. देखिए नीचे से टू कॉमन लिया है तो ये टू कॉमन लोगे तो हाफ लिखोगे और टू यहां कहानी ये बन गई। अब इसको आगे सेट कर लेने वाले हैं बड़े आराम से हम लोग, ये आ जाएगा लॉग एक्स और एक कांस्टेंट को सी लिखते हैं, आगे देखते हैं उसके हालात क्या बनने वाले हैं, उस हिसाब से लिखेंगे। ठीक है साहब, अब यहां पर देखिए इसको लिखा जा सकता है हाफ और वन अपॉन रूट टू का square minus v square d v. अब ये देखिए स्टेट एक फॉर्मूला बन गया है इंटीग्रेशन का, उम्मीद है फॉर्मूला आपको याद होगा। ये किसका इंटीग्रेशन वाला फॉर्मूला है, one upon under root one upon a square minus x square d x. उम्मीद है याद होगा, one upon two a log a plus x upon a minus x, ये फॉर्मूले की तरह इसका इस्तेमाल करेंगे। A plus x upon a minus x, ये आपको याद होना चाहिए। ठीक है, आगे की चर्चा करते हैं। अब यहां लिख दीजिए साहब वन अपॉन टू, यहां पर यही फॉर्मूला लगाते हैं, वन अपॉन टू ए, ए का मतलब one upon root two log a plus x one upon root two plus v upon one upon root two minus v, और ये साहब रहा लॉग एक्स प्लस सी। आगे चलते हैं। अब देखिए रूट रूट तो हैंडल करना ही होगा। अब यहाँ वैल्यू लिख देते हैं वन अप, ये रैशनलाइज करोगे तो रूट टू आ जाएगा ऊपर, तो यहाँ आ जाएगा one upon two root two log. अब यहाँ पर रूट टू की बात करोगे तो one plus root two v और one minus root two v, ये वैल्यू आ जाएगी। अभी इसकी वैल्यू और, और भी रखेंगे अभी, तो ये इसको एक्सप्रेशन ऐसे लिख लो, और यहां रहा log x plus c, कोई दिक्कत नहीं, one upon two root two log one plus root two y upon x, one minus root two y upon x, जो हमारा v था y upon x, और ये वैल्यू रख दी log x plus c। आगे चलिए आप बहुत आसानी से one upon two root two, यहां लिखिए log x ले लोगे तो लिखोगे x plus root two y, और बाकी x cancel हो जाएंगे, x minus root two y, और ये वैल्यू रही कितनी, is equal to log modulus of x plus c, और ये देखिए यही आपका आंसर आ गया है। This is your answer, one upon two root two log x plus root two y x minus root two y log x plus c. This is your final answer. इस तरह से आप इसको निकाल सकते हैं और सवाल हो जाएगा। तो देखिए सवाल टफ नहीं है, थोड़ा सा पेशेंस और समझदारी लगेगी, बाकी सवाल सारे हो जाएंगे। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं, और सिक्स में भी वही करना है कि पहले होमोजीनियस शो करना है और उसके बाद इसको सॉल्व करना है। तो चलिए देखते हैं, show that the given differential equation homogeneous वगैरह वगैरह। तो यहाँ पर dx से डिवाइड कर दो पहले, तो ये हो गया x dy by dx minus y under root x square plus y square, और dx से डिवाइड किया था तो ये पहुंच गए। अब देखिए dy by dx क्या रहा, ये रहा under root x square plus y square plus y upon x. ये जो वैल्यू है ये आपकी डिफरेंशियल इक्वेशन है। अब देखिए इसको क्या हम y by x के फॉर्म में शो कर सकते हैं। अब ऊपर और नीचे हम लोग क्या करते हैं, x से डिवाइड। तो जब x से डिवाइड करोगे तो पहला y को लिख लो y by x, under root के अंदर अगर आप x से डिवाइड कर रहे हैं तो x square हो जाएगा, तो यहां लिखोगे one plus y by x का स्क्वायर, और नीचे अब x से डिवाइड करोगे तो वन आ जाएगा। वन थोड़ा छोटा लिख दिया मैंने, लेकिन आप समझ पा रहे होंगे। अब यहाँ क्लियर कट देखिए ये फंक्शन क्या है, x की power zero is a function of y by x, जैसा हर बार बोला है ये होमोजीनियस फंक्शन है जिसकी डिग्री साहब कितनी है, जीरो। तो ये होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन हो गई, ये प्रूफ कर दिया हम लोगों ने। अब बात करते हैं इसको सॉल्व करने की। तो सॉल्व करने में जो प्रोसेस अभी तक यूज किया है, y is equal to y upon x को v मान लो, और इससे y is equal to v x आता है, तो dv dy upon d x क्या बन जाएगा, v plus x dv upon d x. इसकी वैल्यू हम लोग सब्सटीट्यूट करेंगे यहां, तो v plus x dv upon d x is equal to, इस वाले को पकड़ते हैं, इसकी जगह v रखो, और यहां पर वन प्लस वी स्क्वायर रखो। ये कहानी देखिए यहां बनी। अब ये v भाई साहब इस v से तो निपट गए, अब ये बचा one upon under root one plus v square d v is equal to d x ले जाएंगे तो one upon x d x I value. Both side कर देते हैं इंटीग्रेट। अब हमने, हमने दोनों तरफ हम लोगों ने इंटीग्रेट कर दिया। ये फॉर्मूला उम्मीद करते हैं आपको याद होगा, मैं लिख देता हूं फिर भी एक बार कि integration one upon under root x square plus a square का जब इंटीग्रेशन करना जा, जानते जाते हैं तो लिखते हैं log x plus under root x square plus a square plus c. ये फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, इसी को अप्लाई करने वाले हैं यहां पर हम लोग। अप्लाई कर देते हैं, लॉग लिखिए, लॉग के बाद x, x का मतलब v plus under root v square plus one या वन प्लस वी स्क्वायर, और ये वैल्यू हो गई साहब लॉग मॉडुलस ऑफ x और एक c लगा के रखेंगे। आगे चलते हैं, हम्म, इसको थोड़ा सा ऊपर ले जाते हैं यहां पर। अब देखिए आगे सॉल्व करते हैं बेटा हम लोग, तो इसको लिखा जा सकता है लॉग v को लिखा था y by x, तो ये लिख दीजिए y by x plus one plus y square upon x square. उम्मीद है ये बात आप समझ पा रहे होंगे। और ये रही लॉग x, तो लॉग x को आप ले लीजिए इसके साथ माइनस लॉग x लिख लेते हैं, लॉग लॉग को आपस में सेट कर देंगे, इसको वैल्यू लिखी c। अब c को लॉग लिखना नहीं निकला, वो देख लेंगे अभी हम लोग। फिर लिखिए लॉग, यहां वैल्यू क्या आई बेटा देखिए सॉल्व कर लीजिए, तो x ये एक बार और लिख देते हैं, नहीं तो कंफ्यूजन कहीं हो जाए तो ठीक नहीं रहेगा। तो under root x square plus y square upon x, अभी आपको दिख रहा होगा आराम से, माइनस लॉग एक्स, दोनों लॉग आने वाला है तो उसको कर देते हैं लॉग सी वन। आगे चलते हैं, अब आगे देखिए वैल्यू क्या रही, log y plus under root x square plus y square upon x, ये था अपॉन एक्स में ही, तो ये माइनस में है तो अपॉन एक्स आएगा तो यहाँ एक्स स्क्वायर हो जाएगा, समझ तो पा रहे हो ना, माइनस है तो ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा इसके साथ, log a minus log b log a upon b, ये वैल्यू बनी is equal to log c one, दोनों तरफ एंटी लॉग ले लो तो y plus under root x square plus y square और वैल्यू आ गई c one upon x square भी है। अब ये वैल्यू हमारे पास क्या आ जाती है, final answer y plus under root x square plus y square is equal to c one x square. This is your answer. इस तरीके से देखिए आसानी से कर सकते हैं आप, इसमें कोई भी मुसीबत नहीं है, बस थोड़ा सा ख्याल रखना है, ध्यान रखना है, सवाल आपका होता चला जाएगा। तो इस तरह क्वेश्चन नंबर 6 हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ चलते हैं, आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 7 को देखते हैं। ये रहा question number 7, homogeneous differential equation उसमें दिखानी है। शुरू की जो 10 सवाल थे उसमें सब में होमोजीनियस Differential इक्वेशन दिखानी है, उसके बाद उसको सॉल्व करना है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर dy by D x क्या मिलता है। तो काफ़ी कुछ लंबा लिखा हुआ है, मैं dy by D x पकड़ता हूँ यहाँ, तो ये dy यहाँ था, dx से डिवाइड मारा है, तो ये एक्सप्रेशन रहा x cos y by x plus y sin y by x, पूरा साथ में साहब y के, ये y लिखा हुआ है, और यहां पर वैल्यू आ जाएगी upon y sin y by x minus x cos y by x, और ये पूरा मल्टीप्लिकेशन में है x से। ये मेरे ख्याल से पूरा बराबर लिखा है, dy by D x आएगा तो ये टर्म डिनोमिनेटर में चला जाएगा पूरे का पूरा, तो ये बिल्कुल ठीक लिखा हुआ है इस समय। अब देखिए क्या ये y by x के फॉर्म में लिखा जा सकता है, तो ये देखते हैं साहब कि ऊपर और नीचे हम लोग डिवाइड कर देते हैं साहब x से, ऊपर x से और नीचे x से, तो देखिए वैल्यू क्या बनेगी, x से डिवाइड करोगे तो ये y x cut जाएगा, बल्कि x स्क्वायर से डिवाइड करते हैं ऊपर तो एक x इसके साथ ले लेंगे और x को यहां उड़ा देंगे। तो ऊपर हमने x स्क्वायर से डिवाइड किया, नीचे भी x स्क्वायर से डिवाइड किया, तो x स्क्वायर से डिवाइड किया तो cos y by x plus y upon x sine y by x, ये तो x अंदर वाला था, एक x और बचा तो इसको लिख दो y by x। नीचे आ जाओ, x स्क्वायर से डिवाइड करोगे तो एक x तो खा जाएगा इसको, एक x बचेगा, तो y by x sine y by x minus x खत्म हो गया, cos y by x। ये देखिए ये एक्सप्रेशन आया, और ये क्लियर तौर पर हमारा x की power zero function of h upon x है, यानी ये होमोजीनियस फंक्शन है जिसकी डिग्री हमारी जीरो है, यानी ये जो डिफरेंशियल इक्वेशन है ये होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन है। ठीक है, अब सब्स्टिट्यूशन इसको सॉल्व करने का जिक्र आता है, थोड़ा सा ऊपर ले जाएंगे, थोड़े बड़े एक्सप्रेशंस हैं। तो y अपॉन x को हमें रखना है v, जैसा हम करते आ रहे हैं, y is equal to v x dy upon d x v plus x d v upon d x. ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे बेटा यहाँ, तो ये वैल्यू रख दीजिए dy upon d x की जगह, यहां वैल्यू डाली अपने तो लिखा v plus x d v upon d x, यहां y अपॉन x की जगह क्या पुट करना है v, तो ये वैल्यू हो गई cos v plus v sin v into v upon, यहां वैल्यू आ गई v sin v minus cos v। देखिए ये वैल्यू यहां पर आ रही है, अब ये v को उधर ले जाओगे तो घटेगा, थोड़ा कैलकुलेशन है लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, सवाल होगा सॉल्व ही। अब यहां पे लिख लीजिए x dv upon dx, अब यहां मैं लिख लेता हूं cos v plus cos v v sin v into v upon v sin v minus cos v, और ये माइनस v इधर आ गया, ये वाला v इधर चला गया। और थोड़ा शिफ्ट करते हैं बेटा और फिर सवाल को सॉल्व करेंगे। तो x dv upon dx LCM हो गया पूरा v sin v minus cos v। अभी देखते हैं क्या आता है, v से मल्टीप्लाई करो, v cos v plus v square sin v, यहां मल्टीप्लाई करो तो minus v square sin v minus minus plus v cos v, ये एक्सप्रेशन आता है। कुछ वैल्यू कटनी चाहिए, जी हाँ कट रही है, ये वैल्यू यहां से यहां कट गई। अब देखिए ये एक्सप्रेशन क्या आया, x dv upon dx is equal to v cos v, v cos v मिलके हो गया two v cos v upon v sin v minus cos v। अब ये वेरिएबल सेपरेबल जैसा आ गया, इसको आगे बढ़ाते हैं और इसको सेपरेट करते हैं। तो यहां वैल्यू आ गई साहब v sin v minus cos v upon two v, इस टू को यही इसी के साथ रहने दो, अभी ये आसानी रहेगी। तो ये v cos v इधर ले लो और ये रहा dv, और यहां वैल्यू क्या आ गई two one upon x d x.
अभी तोड़ लेंगे इसको, अब इसको इंटीग्रेट कर लो दोनों तरफ, तो ये वैल्यू हो गई v, इसको ब्रेक कर लो, v sine v upon v cos v, यहां क्या रहा cos v upon v cos v, integration करना है ना, और two integration one upon x d x. ठीक है, देखिए बिल्कुल वर्किंग है, लेकिन ये कोई ऐसा नहीं है कि आप बहुत रॉकेट चला रहे हैं इसमें। अब देखिए यहां पर ये v से v cut गया, cos v cos v cut गया, तो ये आ जाएगा tan v, तो इसको लिख सकते हो tan v, इसको लिखना होगा वन अपॉन v। इन दोनों का इंटीग्रेशन बहुत आसानी से कर लेंगे हम लोग। और ये रहा two log x plus c लिख के छोड़ देते हैं, आगे देखेंगे सब लॉग मिलेगा तो उसको भी लॉग कर लेंगे। टेन we की बात कर लेते हैं, टेन we मतलब टेन एक्स का इंटीग्रेशन, तो लिख सकते हैं माइनस लॉग कॉस एक्स यानी कॉस we, इस तरीके से वैल्यू लिखी जा सकती है। माइनस यहां लिखोगे तो माइनस लॉग we आ जाएगा। आगे बात करते हैं, ये वैल्यू आ जाएगी two log x plus c, देख पा रहे होंगे आप। आगे लेके चलते हैं हम लोग, और यहां माइनस है तो माइनस कॉमन लेके ऐड कर लो, तो माइनस कॉमन और लिख दोगे log v into cos v, और अभी ये भी लॉग है तो इसको भी एक साथ ले लेंगे। चलिए एक एक करके कदम बढ़ाते हैं। ठीक है साहब, इधर आ गए। अब यहां पर माइनस, अरे ये इसको ऐसे करते हैं, माइनस लॉग we को लिख दीजिए y by x cos y by x, और इसको इधर ले लो तो लिख सकते हैं माइनस लॉग और ये टू को एक्स स्क्वायर लिख लो यहां पर सी, ठीक, माइनस कॉमन ले लो फिर से, और वैल्यू क्या हो गई लॉग, अब ये मल्टीप्लाई हो जाएंगे, माइनस कॉमन आ चुका है, तो y by x cos y by x into x square, ये पूरा एक लॉग के अंदर है, और ये वैल्यू रही c, जिसे हम लोग अभी लॉग लिखने वाले हैं, क्योंकि लॉग लॉग हटाने में आसानी मिलेगी। आइए, कोई परेशानी थोड़ी है। अब ये एक्स स्क्वायर से काटोगे तो ये वैल्यू क्या बनेगी, minus log x y into cos y by x. देखिए x y into cos y by x बराबर सी। अब यहां पर आप लिख सकते हो log x y cos y by x is equal to minus c, और इसकी वैल्यू लिख सकते हो लॉग सी वन।
अब बस लॉग लॉग हटा दो तो ये वैल्यू क्या बनी, x y cos y by x is equal to c one, और यही आपका आंसर हो गया। This is your final answer. बस इसमें कोई परेशानी नहीं है, थोड़ा पेशेंस रखिए, कॉन्सेप्ट लगाइए, सवाल सारे निकलेंगे। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर सेवन भी लग जाता है। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं हम लोग, और एट में देखिए क्या बोला है, वही कि हमें पहले डिफरेंशियल इक्वेशन शो करनी होमोजीनियस, फिर सॉल्व करना है। तो dy by D x एक तरफ रखते हैं, तो ये रहा x dy by d x, इस पूरे एक्सप्रेशन को उधर ले जाओ, y minus x sine y upon x, x से भी इधर डिवाइड कर दो तो dy by d x is equal to y by x minus sine y by x. तो आप बड़े आसानी से देख पा रहे हैं कि इसको x की power zero, h is a function of y by x लिखा जा सकता है। तो ये क्या हो गया, एक डिफरेंशिएबल, एक होमोजीनियस फंक्शन हो गया, होमोजीनियस फंक्शन जिसकी की डिग्री आपकी जीरो है। उस सिचुएशन में जो डिफरेंशियल इक्वेशन है वो होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन बन जाती है। प्रूव हो गई पहली बात। दूसरी, जैसे हम लोग जान रहे हैं y अपॉन एक्स को आप v पुट कर दो, मतलब y बराबर vx, हर जगह तो यही कर रहे हैं हम लोग। तो ये dy upon dx v plus x dv upon dx, ये भी हर जगह किया हुआ है हम लोगों ने। इसकी वैल्यू यहां सब्स्टिट्यूट कर देंगे, तो इसकी जगह रख दो v plus x dv upon dx is equal to y by x की जगह v माइनस साइन v। तो इसको थोड़ा और ऊपर ले जाते हैं और इसको सॉल्व करते हैं। इस v से ये v तो जय श्री राम हो गया इसका, तो ये रहा आप one upon sine v dv minus one upon x d x. अब इसको आप चाहें चाहें क्या आपको हम लोग लिख लेंगे कॉसेक v, ये रहा कॉसेक v dv और minus one upon x d x. अब बोथ साइड इंटीग्रेट कर दीजिए आप। इंटीग्रेट करेंगे तो कॉसेक v का आप जानते ही है, लॉग में वैल्यू आती है इसकी, log cosec v minus cot v, ये फॉर्मूले आप जरूर याद करके रखिएगा, नहीं सवालों लगाने में दिक्कत होगी। माइनस लॉग एक्स, और दोनों तरफ लॉग है तो लॉग का ही इस्तेमाल कर लेंगे देख के, क्योंकि जब लॉग मिलते हैं तो लॉग में लेने से लॉग काटना आसान हो जाता है। अब यहां पर आगे चलते हैं, यहां पर वैल्यू रख लीजिए लॉग, इसको प्लस में ले लीजिएगा तो कॉसेक v की जगह y बाई एक्स, और अगर चाहें तो इसको साइन कॉस में तोड़ लीजिए पहले, तो कॉसेक वगैरह में देना आंसर थोड़ा सा अजीब लगता है, तो इसको पहले हम लोग साइन कॉस में तोड़ लेते हैं। तो one upon sine v minus cos v upon sine v, देखिए ऐसे लिखा जा सकता है इसमें। और आगे चलते हैं हम लोग, इसको इधर ले लोगे तो प्लस लिख सकते हो, plus log x is equal to log c, तो एलसीएम हो जाएगा यहां पर देखिए log one minus cos v upon sine v plus log x is equal to log c, ये वैल्यू रही बेटा यहां पर। अब देखिए यहां पर इसमें आप y अपॉन x सब्सटीट्यूट कर सकते हो, तो y अपॉन x हम सब्सटीट्यूट कर देते हैं यहां पर और देखते हैं क्या वैल्यू आती है। तो ये रही log, फर्दर इसको ट्रिग्नोमेट्री में सॉल्व करने की आवश्यकता नहीं है, तो one minus cos y upon x upon sine y upon x, और क्योंकि ये प्लस में था तो इंटू एक्स आप देख पा रहे होंगे, और ये वैल्यू रही लॉग सी। अब ये क्या आंसर आप दे सकते हैं, दोनों तरफ ले लीजिए एंटी लॉग, तो ये वैल्यू क्या बनी x into one minus cos y by x upon sine y by x is equal to c. अब ये जो डिनोमिनेटर में उधर मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो x one minus cos y upon x is equal to c sine y by x, और आप देखिए यही आपका एक सोल्यूशन मिल जाता है, x one minus cos y upon x c sine y upon x, this is your answer. तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर बहुत क्वेश्चन आसानी से हो जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। ये रहा क्वेश्चन बेटा, क्वेश्चन नंबर 9, इसमें भी वही चीज साबित करनी है, होमोजीनियस पहले। तो चलिए साहब देखते हैं, पहले हम dy by D x निकाल लेंगे यहां से, इसको ले लो उधर, तो मैं लिख दूंगा टू एक्स डी वाई, और यहां जो वैल्यू आर ये डी वाई दो मौजूद है यहां पर, तो मुझे डी एक्स उधर लेना चाहिए, तो यहां से मैंने डी वाई ले लिया कॉमन, तो x log y upon x minus two x, और इसको इधर ले जाओगे तो माइनस वाई डी एक्स, बिल्कुल सिंपल, डी एक्स से डिवाइड, डी एक्स से डिवाइड कर दो, तो ये आ गया dy by d x माइनस वाई तो उधर था ही, और ये पूरे एक्सप्रेशन को नीचे पहुंचा दो, x log y upon x minus two x. अब इसको माइनस से ऊपर माइनस नीचे एडजस्ट कर दो, माइनस से मल्टीप्लाई कर दो, जो चाहो कर लो। इसको लिख सकते हो y upon two x minus x log y upon x, और ऊपर और नीचे x से भी डिवाइड कर दो। जब x से डिवाइड करोगे तो ऊपर क्या मिलेगा, y by x, नीचे x से डिवाइड करोगे तो two minus log y by x। ये देखिए एक्सप्रेशन मिला। अब ये फंक्शन वैसे ही तो लिखा जा सकता है, कैसे, x की power zero is a function of y by x, वही जो हर चीज में कर रहे हैं। ये बन गया कैसा, homogeneous function of degree zero, और ये आपका प्रूफ हो गया। ये क्या हुआ, होमोजीनियस फंक्शन जिसकी आपकी डिग्री कितनी है, जिसकी डिग्री आपकी जीरो है। तो ये जो फॉर्मेट है डिफरेंशियल इक्वेशन का, ये डिफरेंशियल इक्वेशन कैसी हो गई, होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन। अब होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन इस टाइप की जो रहती है उसको सॉल्व करने के लिए सब्स्टिट्यूशन वही y upon x is equal to v, यानी y is equal to v x, यानी dy upon d x is equal to v plus x dv upon d x। हर सवाल में यही कर रहे हैं, ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट कीजिए, v plus x dv upon d x, और इस एक्सप्रेशन को लेते हैं, यहां v रखते हैं, two minus log v, y by x की जगह v। अब यहां पर आगे इसको सॉल्व करते हैं, x dv upon d x v upon two minus log v minus v। देखिए क्या वैल्यू आ रही है यहां, x dv upon dx is equal to v minus two v plus v log v upon two minus log v। ये एक्सप्रेशन आ रहा है, तो कैलकुलेशन ही कर रहे हैं वैसे हम लोग। तो x dv upon dx ये हो गई माइनस v, तो v log v minus v upon two minus log v। अब वेरिएबल सेपरेबल के फॉर्म में आ चुका है, इसको इधर एडजस्ट कीजिए तो two minus log v upon v log v minus v, v common भी लिया जा सकता है, और ये रहा one upon x dx। अब बच्चों देखिए यहाँ पर, यहाँ पर हम लोग इसको थोड़ा सा इंटीग्रेशन जो करना है उसमें तिकड़म लगा लेंगे, वरना, वरना इसको लिखेंगे वन टू को, और यहाँ देखिए कॉमन हम ले रहे हैं v, तो बचेगा log v minus one, ये वैल्यू बच रही है। अब ऊपर की जो टू वैल्यू है, एक को लिखते हैं वन और दूसरे को लिखेंगे, अब देखिए माइनस कर लीजिए यहाँ पर, इसको लिखिए log v minus one, तो ये वन और वन मिलके हो जाएगा टू और माइनस log v यहाँ पर। अब इसको न्यूमिनेटर से ब्रेक कर लेंगे तो हमारा काम बनेगा आसानी से। ये रहा dv, ये dv था यहाँ पर, और one upon x d x, ये करना जरूरी पड़ेगा अदरवाइज मुश्किल आएगी। तो यहां पर आ गए। अब देखिए वन से हमने इसको ब्रेक कर लिया, v log v minus one, और इधर लेके गए तो लिखा log v minus one upon v log v minus one d v। ये पूरा एक ब्रैकेट में है, अभी इंटीग्रेट करेंगे तब तक थोड़ा सॉल्व कर रहे हैं। अब यहां पर देखिए ये log v minus one log v minus one cancel हो गया, तो ये वैल्यू क्या बनी one upon v log v, ये log v एक साथ है, माइनस वन अलग है, इसको ऐसे समझना नहीं पता लगा कुछ और समझ लो ये, और ये रहा साथ dv, और यहां पे one upon v d v और one upon x d x. अब इसको इंटीग्रेट कर दीजिए, अब ये आसानी से इंटीग्रेट हो जाएगा। तो ये हम लोगों ने इंटीग्रेट कर दिया। यहां पर देखिए इस एक्सप्रेशन में इस हिस्से को आप मान लीजिए t, तो log v minus one को आप t मानेंगे तो आ जाएगा dt upon d v one upon v इसका जीरो। तो यहां पर वैल्यू देखिए क्या बन जाएगी, integration one upon v into t, और dv की जगह डालोगे v into D T, देख पा रहे होगे ये आ जाएगा log v और ये हो जाएगा log x। सब जगह log दिख रहा है, अभी मैं c लिखता हूं, बाद में जरूरत पड़ी तो log लिख लूंगा। अब ये वैल्यू v से v देखिए कट गई, वन अपॉन टी का मतलब है log t minus log v is equal to log x plus log c, c one लिख लो, सब जगह log है इसलिए लिख लिया है। अब वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दो तो कलर चेंज कर लेते हैं। T को माना था log v minus one, तो ये रहा log Log v minus one, log v का मतलब था log y by x, इसको इधर ले लो तो माइनस log x, और इसको अगर log c1 रहना है तो c1 को रहने देते हैं बेटा। यहां तक पहुंच गए। अब आगे देखते हैं बेटा हम लोग, तो ये लिखा हम लोगों ने log, इसको लिख सकते हो log y upon x, v में तो आंसर देना नहीं है, माइनस वन, यहां माइनस ले लो कॉमन, तो बना क्या log y by x into x is equal to log c one. और भी सिंप्लीफाई कर देंगे, ये y मिल जाएगा यहां पर, और भी इसका सिंप्लीफिकेशन करते जा रहे हैं। अब ये रहा log, इसको लिखे रहे तो log y upon x minus one, modulus तो पहले ही लगाया था, ब्रैकेट लगा देते हैं यहां पर, जैसे आप, हम्म, जैसे आपका कंफ्यूजन ना हो, ये log एक साथ है और यहाँ x से x cut गया, आ गया log y। तो जो log y है इसको मैं इसके साथ ले लेता हूँ, इसके साथ तो एडजस्ट नहीं हो पा रहा है, तो लिखिए log y plus log c one. अब आगे देखते हैं बेटा, तो ये वैल्यू बनी log, log y upon x minus one और log c one into y, दोनों तरफ एंटी लॉग ले लो तो वैल्यू बची log y upon x minus one is equal to c one y, और यही आपका आंसर हो गया बेटा log y by x। अब ये ब्रैकेट ना लगाना चाहो, आप समझ ही रहे हैं, तो ये सिंपल जैसे NCERT में दिया है, जैसे आप कंफर्टेबल रहें, y by x ये अलग टर्म है, minus one is equal to c one into y, c one मतलब एक कांस्टेंट है, और ये आपका आंसर आ गया। इस तरह से क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हैं। इन सारे क्वेश्चंस में थोड़ा सा पेशेंस चाहिए होगा, सावधानी, केयरफुलनेस, बाकी सवाल निकल जाएंगे।